Hello and good morning everyone. Hello के साथ मैंने आप लोगों को गुड मॉर्निंग भी बोला है क्योंकि सुबह का समय है और मैं अपने लिए बनाने वाली थी एक herbal tea. सोचा ये रेसिपी मतलब ये ड्रिंक आपके साथ भी शेयर की जाए। इस herbal tea का जो सबसे मेन इंग्रेडिएंट है वो है तुलसी के पत्ते। तो यहाँ पे मैंने मोजर वाले तुलसी के पत्ते लिए हैं और तुलसी के कई फ़ायदे हैं, जैसे एंटीऑक्सीडेंट और एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ इसमें मिलते हैं। अब इसके साथ मैंने ली है कच्ची वाली हल्दी और साथ में लिया है एक इंच का अदरक का टुकड़ा और साथ में जाएगा आधा चम्मच अजवाइन और आधा चम्मच ही मैंने यहाँ पे काली मिर्च ली है। काली मिर्च की क्वांटिटी थोड़ा अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने लिया है खलबट्टा। अब इसमें एक एक चीज़ को डालकर अच्छी तरह से क्रश करना है। थोड़ा सा अदरक मुझे क्वांटिटी में ज़्यादा लग रहा था तो मैंने हाफ इंच से भी कम काट के निकाल लिया है। अब सभी चीज़ों को खलबट्टे में डालकर एक एक चीज़ को डालेंगे और उसे क्रश करेंगे। इससे क्या होगा कि जो इसके जूस हैं वो काफ़ी अच्छी तरह से एक्सट्रैक्ट हो जाएंगे। बचपन में जब भी हम भाई बहनों में से किसी को भी ठंड लग जाती थी तो माँ herbal tea बनाकर हम लोग को देती थी सुबह और शाम, और ये काफ़ी अच्छा भी लगता है पीने में। और आज भी मैं इस चाय को हर दिन बनाती हूँ सर्दी के मौसम में, खुद भी पीती हूँ और हस्बैंड को भी पिलाती हूँ। तो आप भी बनाइए, बच्चों को भी पिलाइए। यदि बच्चों को पिलाना है तो इसमें थोड़ा सा हनी डाल दीजिए। तो यहाँ पे सारे इंग्रेडिएंट को क्रश करने के बाद मैं डाल रही हूँ सॉस पैन में। अब खलबट्टे में मैंने थोड़ा सा पानी डाला है और इसके जूस को अच्छी तरह से मिक्स किया है, उसे भी मैंने डाल दिया है सॉस पैन में। यदि आपके पास कच्ची वाली हल्दी ना हो तो इस तरह से हल्दी पाउडर का भी यूज़ कर सकते हैं। अब इसमें डाल दें आधा चम्मच Sendha namak और यहाँ पे मैंने तीन से चार लौंग भी लिया था, इसमें आधा चम्मच मैंने काला नमक भी ऐड किया है। तो इतने सारे इंग्रेडिएंट में मैंने डाला है एक लीटर पानी। तो इसे अच्छी तरह से उबालना है, इसलिए पानी का क्वांटिटी जो है वो थोड़ा ज़्यादा रखें। सबको अच्छी तरह से मिक्स कर दें। सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद अब इसे सावधानी पूर्वक गैस पे रख दें और कवर लगा दें। कवर लगाकर ही इसे अच्छी तरह से बॉईल करना है। गैस का फ्लेम बिल्कुल लो कर दें। बिल्कुल लो फ्लेम पर 15 से 20 मिनट तक इसे बॉईल करना है।
तो घर पर ही आप बहुत अच्छा, बहुत हेल्दी एक herbal tea तैयार कर सकते हैं। यदि आपको हल्की सी ज़ुकाम, खांसी, फीवर आ रहा हो तो उसमें आप इसे सुबह शाम ले सकते हैं, बहुत अच्छा है। और हम लोग शुरू से इसे पीते आ रहे हैं, इसलिए आज आपके साथ ये रेसिपी शेयर कर रही हूँ। इम्यूनिटी बूस्टर है, आप इसे सुबह और शाम आराम से ले सकते हैं। सुबह आप चाय मतलब मॉर्निंग में जैसे आप चाय पीते हैं वैसे ले लें और शाम को या इवनिंग में आप स्नैक्स के पहले आप ले सकते हैं, बहुत अच्छी है। इसके बाद आपको ठंड पानी नहीं पीना है, मतलब नॉर्मल पानी भी आपको इसके बाद नहीं पीना है। बस आप ये herbal tea ले, एक घंटे का आप बीच में इंटरवल रखें, उसके बाद आप कोई भी चीज़ खा या पी सकते हैं। आप इसे बना के आराम से दो दिन तक तो आराम से फ्रिज में रख के पी सकते हैं। बस पीने के पहले इसे अच्छी तरह से गर्म कर ले और जैसे हम लोग नॉर्मल टी पीते हैं वैसे आप इसे सुबह और शाम ले सकते हैं। विंटर में तो दो से तीन बार ज़रूर लेती हूँ। यदि सर्दी खांसी या फीवर आ रहा हो तो मैं इसे एक वीक तक कंटिन्यू करती हूँ। बहुत अच्छी चीज़ है।
तो 20 मिनट यहाँ पे हो चुका था और मैंने ढक्कन हटाकर एक बार आप लोगों को दिखाई है तो काफ़ी अच्छे तरह से ये उबलने लगा है और यहाँ पर आप साफ देख सकते हैं कितना पानी रिड्यूस हो गया है। तो इसी तरह से इसे 15 से 20 मिनट तक अच्छी तरह से उबाल लें। उसके बाद ये चाय बनकर तैयार हो गई है। तो यहाँ पर मैंने गैस का फ्लेम बंद कर दिया है। वापस से ढक्कन लगा दे ताकि जो फ्लेवर है और स्टीम है वो अंदर ही लॉक हो जाए। अब मैं इसे चूल्हे से उतार कर नीचे रख रही हूँ ताकि ये थोड़ा सेटल हो जाए। बनने के 10 मिनट के बाद मैं ये चाय अपने लिए ले रही हूँ। तो आप कलर देख सकते हैं, देखने में बिल्कुल लेमन टी जैसा लग रहा है। यदि आपको सर्दी और खांसी है और साथ में हल्की फीवर है तो आप इसमें घर का बना हुआ देसी गाय का घी डालकर पी सकते हैं। तो यदि आपको सूखी खांसी है तो आप इसमें घी डालकर पिए, बहुत आराम मिलता है। यदि आप लोग को ये रेसिपी, ये ड्रिंक अच्छी लगी हो तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। मिलती हूँ एक और नए रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।